मोदी जी कमाल के आदमी हैं। मोदी जी कहते हैं जो मैं कहता हूं वो मैं करता हूं। अमित शाह जी कहते हैं जो मैं नहीं कहता वो डेफिनेटली करता हूं। योगी जी कहते हैं तू बोल फिर देख मैं क्या करता हूं। और अपने राहुल भैया बहुत सीधे आदमी हैं। राहुल भैया कहते हैं मुझे खुद ही नहीं पता मैं क्या बोलता हूं क्या करता हूं। दिल्ली में भी पिछले महीने कमाल हो गया। वो होली के समय ही ईडी वालों ने मुख्यमंत्री साहब को जेल में डाल दिया। लेकिन एक बात तो दिल्ली वालों से सीखने लायक है कि होली जब भी खेलना हो अपने दोस्तों के साथ ही खेलना चाहिए, चाहे उसके लिए तिहाड़ ही क्यों ना जाना पड़े।
दर्द होती है दिल में बस।
एक बार राहुल भैया गन्ने के खेत में चले गए। गन्ने के खेत से ही आवाज लगाई, किसान भैया क्या ये वही गन्ने का खेत है जिस पर गुड़ लगता है? किसान बोला हाँ महाराज, ये वही गन्ने का खेत है जिस पर गुड़ लगता है। राहुल भैया बोले इस पर गुड़ कब लगेगा? किसान बोला जब रउआ प्रधानमंत्री बन जाएंगे तब लगेगा। भाई साहब, जब से मोदी जी ने अब की बार 400 पार का नारा दिया है तब से कुछ लोग आपस में बात कर रहे हैं कि लग रहा है इस चुनाव तक विपक्ष नहीं बचेगा और अगले चुनाव तक चुनाव। भाई साहब, मोदी जी और अमिताभ बच्चन में एक बात तो कमाल की है, जब भी अमिताभ बच्चन जी बोलते हैं देवियों और सज्जनों तो करोड़पति बनने की आस जगती है, और जब मोदी जी बोलते हैं भाइयों और बहनों तब करोड़पति भी कांप उठते हैं।
दर्द होती है दिल में बस।
इस बार चुनाव प्रचार भी कमाल का हो रहा है। एक लड़के ने लड़की से कहा कि तुम बीजेपी की तरह मुझको चाहो तो हम कांग्रेस की तरह बर्बाद न हो जाएं तो कहना। आप सबसे लास्ट में एक ही बात कहना चाहता हूं कि घर वालों की नज़रों में आप भले ही निकम्मे और नालायक इंसान हो, लेकिन केवल और केवल इस दुनिया में चुनाव आयोग वाले ही ऐसे हैं जो आपको जिम्मेदार नागरिक बताते हैं।
दर्द होती है दिल में बस।